गुड मारिंग स्टुडेंट्स वेलकम बेक टू ओन्लाइन क्लासेज संद्राइज पॉब्लिक सेकेंडरी स्कूल गुढागोर जी प्रिविस क्लास में अपने ग्लास 10 थे के मैथ सब्जेक्ट में चेप्लर वन वेदिक मैथेमेटिक्स में अक्षर साइज 1.1 के कुछ मल्टिप्लिकेशन सोल किये थे वेदिक मैथ का सुत्र एका दिकेंड पूर्वेंड से इस क्लास में आज हम जो हैं मल्टिप्लाई बाई दसुत्र एका दिकेंड पूर्वेंड मल्टिप्लिकेशन का एक अलग मैथेड है वेदिक मैथेमेटिक में इसके बारे में डिसकस करेंगे जिसमें क्यूसा नमबर फर्स्ट है 46 मल्टिप्लाई बाई बाई 99 जनरली इस मेथड से एका दिकेंड पूर्वेंड मेथड से वो मल्टिप्लिकेशन शोल होते हैं जिसमें कोई भी नमबर बेस का वन्यून्ज होता है उसका मल्टिपल हो अथार्थ कोई भी नमबर यदि 9 से मल्टिपल है 99 से मल्टिपल है 999 से मल्टिपल है 9999 से मल्टिपल है similarly ऐसे जो मल्टिप्लिकेशन है वो एका न्यून्ज पूर्वेंड मेथड से सोल होते हैं सबसे पहले इसमें कहके रहता है जो पूर्वेंड डिजिट है उसमें से माइनस वन करेंगे इसका एक नियून करेंगे इसके अलावा 99 जो है वो AJD लिखा जाएगा 45-1 46-1 45 99 अब इस 99 में से एक नियून करने पे जो भी आया है जो भी नमबर आया है उसको सब्ट्रेट कर देंगे 45 यहाँ as it is रहेगा 99-45 99 में से 45 सब्ट्रेट करेंगे तो आएगा 54 अब लिक का साइन इडा देंगे दोनों नमबर को एक साथ लिखेंगे 4554 4554 अंस्वर सेकेंड मल्टिप्लिकेशन 54 मल्टिप्लाई बाई 99 यह भी सिमिलर ही है सबसे पहले उर्विन डिजिट 54 का एक नियून करेंगे 54 माइनस 1 99 as it is लिखा जाएगा 53 एक नियून करने पे जो भी नमबर आया है उसको 99 में से सब्टेट कर देंगे 53 as it is रहेगा 99 माइनस 53 करेंगे तो आएगा 46 पॉब्लिक का साइन हटाएंगे और दोनों नमबर को एक साथ लिखेंगे 53 46 आउस्वर क्योंसा नमबर थार्ड इसी में देखो जो इसी फॉर्मूले से एक का नियून पूर्वेंट से ही सोल होगा 137 मल्टिप्लाई भाई 9999 137 में से एका नियून करेंगे 9999 एक नियून करने पर आएगा 136 इस 136 को सब्टेट करेंगे 9999 में से एक नियून करने पर जो भी नमबर आता है उसको फिर सब्टेट करेंगे एक लिस्टेप में 136 9999 में से 136 को सब्टेट करेंगे तो आएगा 9000 8163 ओबलिक का साइन अटाएंगे दोनों को एक साथ लिखेंगे तो आएगा 136 988 63 3 अंस्वर क्यों सा नमबर 4 73 multiply by 9 73 में से माइनस करेंगे 1 एक नियून 9 को एज़ेटीज लिखा जाएगा 73 में से माइनस 1 करेंगे तो आएगा 72 और 9 में से माइनस कर देंगे 70 यहां 72 अब यहां आप देखिए यहां माइनस का जो नमबर है वो greater है तो 9 में से जैसे ही माइनस 72 करेंगे तो माइनस का नमबर बचेगा माइनस से 63 माइनस का नमबर आने पर पूरोए डिजिट से हैं यह पूर्वे नमबर से हैं केरी लेनी पड़ेगी केरी लेंगे तो केरी लेने के लिए यहाँ पर देखो माइनस का 63 है माइनस का 63 है और बेस इसका अपने लिया है 10 10 बेस है तो यह पलस में कनवर्ट हो जाए माइनस का 63 इसलिए इससे इसको कम से कम 7 केरी लेनी पड़ेंगी योगि 1 केरी लेंगे तो इधर आके 10 होगा 2 केरी लेंगे तो इधर आकरके 20 होगा 3 केरी लेंगे तो इधर आके 30 होगा लेकिन यहाँ माइनस का 63 है इसलिए यहाँ पर 7 केरी जो है वो लेनी पड़ेगी 7 केरी लेंगे तो इधर से माइनस 7 हो जाएगा और वो 7 इधर आकरके 70 में converting हो जाएगा बेस का multiple हो जाएगा 10 into 770 minus 63 72 में से 7 सब्टेट करेंगे तो आएगा 65 और इधर 70 में से minus 60 करेंगे तो आएगा 7 दोनों नंबर को एक साथ लिखो 657 अंसवर similarly ऐसे ही क्यूसन एक दो और करते हैं ताकि इसको आप ठीक से समझ सकें 467 multiply by 99 467 में से 1 noon करेंगे 1 less करेंगे 467 minus 1 99 99 as it is इसमें से 1 सब्टेट करेंगे तो आएगा 466 अब 99 में से minus कर देंगे एक noon करने पे जो भी नंबर आया है यहाँ 467 में एक noon करने पे 466 आया है तो 466 466 oblique यहाँ भी minus का नंबर ज़्यादा है minus का नंबर ज़्यादा है तो 99 minus 466 करेंगे तो बचेगा remain यहाँ रहेगा minus 367 वो की वो प्रोसेज यहाँ अपने को यूज करनी पड़ेगी minus का नंबर आ गया इसलिए अब यहाँ देखो इस नंबर का जो multiple है वो 99 है तो बेस होगा 100 यह 100 के नजदीक है 100 के नजदीक है तो यह जो है minus का नंबर है तो यह इस प्रिवेस से केरी लेगा तो बेस 100 है तो यहाँ से 1 कम होगा तो इदर आके 100 हो जाएगा यहाँ से 2 कम होगा तो इदर आके 200 हो जाएगा यहाँ से 3 कम होगा तो इदर आके 300 हो जाएगा यह minus का 367 है इसलिए यहां से अपने को कम से कम 4 के ली लेनी पड़ेंगी ताकि वो 100 का multiple हो करके इधर आके 400 हो जाएगे इसमें से 4 minus हो जाएगा और इधर आकर के वो 100 का multiple हो जाएगा 4 into 100 466 में से minus करेंगे 4 तो बचेगा 462 और 400 में से minus करेंगे 367 तो बचेगा 33 462 और दोनों नमबर को एक साथ लिखेंगे That is your answer